जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करते हैं चारों वाद के बारे में, आदर्शवाद, यथार्थवाद, प्रकृतिवाद और प्रयोजनवाद। इंग्लिश में अगर हम बात करेंगे so in this video we are going to talk about idealism, realism, naturalism and pragmatism. ये चारों चीजें होती क्या हैं, चारों वाद क्या। लेकिन सबसे पहले आप वाद को समझिए कि वाद क्या है। वाद एक्चुअल में एक दार्शनिक विचारधारा है। उस समय के जो दर्शन शास्त्री थे उन्होंने अपनी विचारधारा प्रस्तुत करी, ये पूरे संसार का निर्माण कैसे हुआ, इस संसार में उपस्थित वस्तुओं का अस्तित्व क्या है, इंसान क्या है, उसकी आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, इससे संबंध में उन्होंने अपनी विचारधारा रखी। और उस समय के जो दार्शनिक शास्त्र थे उन्होंने अपने बुद्धि विवेक और अपनी बातों से लोगों को संतुष्ट किया अपने विचारधारा के समक्ष में। ठीक है, तो आदर्शवाद भी एक विचारधारा है, एक ऐसी विचारधारा जो यह मानती है कि जो हमारी आत्मा है वह ईश्वर का अंश है और हमारे जीवन का एकमात्र मकसद यह है कि आध्यात्मिक जगत यानी ईश्वर को प्राप्त कर लेना। तो आदर्श आदर्शवाद की यह विचार विचारधारा थी। वो भौतिक जगत से आध्यात्मिक जगत को श्रेष्ठ मानती थी। उसका मानना था कि यह भौतिक जगत है, यहाँ पे हम बस कुछ वक्त बिताने आए हैं और हम यहाँ पे अच्छे कार्य करके हमारा असली मकसद यह है कि हम आध्यात्मिक जगत ईश्वर को प्राप्त कर लें, स्वर्ग और नर्क, स्वर्ग को प्राप्त कर लें, नर्क से बच जाएं। तो जो आदर्शवाद की विचारधारा है वह ईश्वर की अस्तित्व को मानती है, ईश्वर को श्रेष्ठ आत्मा मानती है, ईश्वर को मानती है, स्वर्ग और नर्क को मानती है, परमात्मा को मानती है। तो यह हो गई आदर्शवाद की विचारधारा। आदर्शवाद के विपरीत जो तीनों विचारधाराएं, चाहे यथार्थवाद हो, चाहे प्रकृतिवाद हो, चाहे प्रयोजनवाद हो, ये तीनों विचारधाराएं ईश्वर को नहीं मानती। उनका ईश्वर से नहीं मानना है, उनका अलग है, उनका यह भौतिक जगत ही सत्य है, ईश्वर, आत्मा, परमात्मा, स्वर्ग और नरक को यह तीनों विचारधाराएं नहीं मानती, प्रकृतिवाद, यथार्थवाद और प्रयोजनवाद। तो अब आइए देखते हैं कि यथार्थवाद एक्चुअल में क्या मानता है। यथार्थवाद विचार विचारधारा यह कहती है कि जो भी प्रत्यक्ष रूप से हमें दिखाई देता है वही सत्य है। जैसे कि इंसान सत्य है, पेड़ पौधे सत्य हैं, पृथ्वी सत्य है, सूरज चांद सत्य है, इसके विपरीत कोई नहीं है, इसके विपरीत कुछ भी नहीं है, ना भगवान है, ना स्वर्ग है, ना नरक नरक है, ऐसी कोई चीज नहीं। भौतिक जगत ही सबसे श्रेष्ठ जगत है। और यथार्थवाद को पदार्थवाद भी कहते हैं, क्योंकि यथार्थवाद को इंग्लिश में realism कहते हैं और realism रीज शब्द से बना है, तो इसका अर्थ होता है पदार्थ या की वस्तु। तो यथार्थवाद का यह भी मानना है कि संसार की सारी चीजें ना एक वस्तु के समान है। जैसे कि हमारी आत्मा भी एक वस्तु है, हम भी एक वस्तु है, हम भी एक पदार्थ हैं, हमारी आत्मा भी एक पदार्थ है। इस संसार में जो भी चीजें ना वो एक पदार्थ है। जैसे कि मान लीजिए ये टी शर्ट है, ये एक पदार्थ है, इसका काम यह है कि ये कहीं बना और एक दिन नष्ट हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार मनुष्य एक प्रकार का पदार्थ है, इस दुनिया में है, वो फिर भी नष्ट हो जाएगा। तो यथार्थवाद को पदार्थवाद भी कहते हैं और यह मानती है कि हम सारी चीजें एक पदार्थ है, एक वस्तु है, एक दिन सब चीज को नष्ट हो जाना है। ठीक है, ठीक इसी के इसी की तरह ये आध्यात्मिक अलौकिक जगत को नहीं मानती है।
ठीक इसी तरह प्रकृतिवाद की बात करें तो प्रकृतिवाद हर एक चीज को प्रकृति का रूप मानती है, मतलब स्वयं से उत्पन्न होने वाली चीजें। अब एग्जाम्पल के तौर पे जमीन है, जमीन के नीचे पानी है, ठीक है, वो भी प्राकृतिक रूप में है, पेड़ पौधे हैं, पानी है, हवा भी है, सॉरी प्रकृति है, हवा है, प्राकृतिक है। ठीक उसी प्रकार से इंसान भी एक प्रकृति की देन है, वह स्वयं से कुछ क्रियाशील तत्वों से मिलकर बन गया। हम प्रकृति का रूप हैं, हम जैसे पेड़ पौधे दुनिया में आते हैं, बढ़ते हैं, फिर एक बार नष्ट हो जाते हैं, ठीक उसी प्रकार से इंसान भी एक प्रकृति है, वो भी इस दुनिया में आया है और अपने जीवन के बाद वो नष्ट हो जाएगा। ठीक है, कोई पुनर्जन्म नहीं, कोई भगवान नहीं, कोई ईश्वर नहीं। तो प्राकृतिक जो वाद है, ये जो ये दार्शनिक शास्त्र है, ये विचारधारा है, वो भी ईश्वर अलौकिक को नहीं मानती। ठीक इसी तरह से प्रयोजनवाद की बात करें तो प्रयोजनवाद भी काफी, ये तीनों वाद काफी सिमिलर है। मैंने बताया ना कि ये तीनों भगवान को नहीं मानते। वस्तु यथार्थवाद इस पूरे संसार को एक वस्तु की तरह, एक पदार्थ की तरह देखती है, जो सामने चीजें रह रही हैं वही चीजें मानती है। प्रकृतिवाद पूरे संसार को एक प्रकृति का रूप मानती है और प्रयोजनवाद जो है वो भी वस्तु मानती है। यथार्थवाद और प्रयोजन काफी सेम है। प्रयोजनवाद भी हर एक संसार को वस्तु मानती है, लेकिन प्रयोजनवाद का ये मानना है कि संसार का निर्माण किसी क्रियाशील तत्वों से हुआ है, मतलब कोई क्रियाशील तत्व है जिनकी वजह से इस ब्रह्मांड का निर्माण हुआ। जैसे मान लीजिए पहले एक सूरज था, वो वस्तु था, सूरज के अंदर कुछ चीजें हुई, हलचल हुई, सूरज कुछ टुकड़ों में बटा, फिर उस बाद उसके बाद वो टुकड़ा नीचे गिरा, वो, वो वातावरण के साथ ठंडा हुआ और इस प्रकार से इस पृथ्वी का निर्माण हुआ। तो सूरज के अंदर हुए क्रियाशील तत्वों से पृथ्वी का निर्माण हुआ। अब पृथ्वी पर वातावरण बदलता गया, ठीक है, फिर उसके बाद फिर फिर उसी क्रियाशील तत्वों की वजह से पृथ्वी पर पेड़ का निर्माण हुआ, कुछ क्रियाशील तत्वों की वजह से इंसानों का निर्माण हुआ, धीरे धीरे करके। तो इस प्रकार से प्रयोजनवाद जो मानती है वो भी वस्तु को पदार्थ के रूप में मानती है, लेकिन मानती है कि हर एक चीज का, दुनिया का निर्माण, ब्रह्मांड का निर्माण, इंसान का निर्माण, वो क्रियाशील तत्वों से हुआ है। और आत्मा को भी मानती है कि वो एक क्रियाशील तत्व है, ठीक है, एक दिन वो नष्ट हो जाएगा। तो ये मुख्य बातें थी चारों वाद के बारे में, ठीक है। अब आइए हम इसको देखते हैं थोड़ा सा शाब्दिक अर्थ। अगर मान लीजिए कोई आपसे एग्जाम में पूछता है कि आदर्शवाद का शाब्दिक अर्थ क्या हुआ, तो शाब्दिक अर्थ का बिल्कुल उसके शब्दों से जो अर्थ निकलता हो, जैसे आदर्शवाद को अंग्रेजी में Idealism कहते हैं। Idealism दो शब्दों से मिलकर बना है, आइडिया प्लस इज्म, अर्थात आदर्शवाद का शाब्दिक अर्थ हो गया विचारवाद। आइडिया का मतलब विचार और वाद का मतलब इज्म का मतलब वाद, तो विचारवाद हो गया। इसी प्रकार से अगर हम बात करें Realism की, तो Realism दो शब्दों से बना है, एक है रियल, दूसरा है इज्म। रियल को जो ग्रीस वर्ड से लिया गया ना, उसका अर्थ होता है वस्तु, तो इसको वस्तुवाद कहते हैं। ठीक उसी प्रकार से प्रकृतिवाद की बात करें तो प्रकृति का मतलब दो शब्दों से बना है, नेचुरल प्लस इज्म, तो नेचर का मतलब प्रकृति, इज्म का मतलब वाद, अर्थात इसका शाब्दिक अर्थ हो गया प्रकृतिवाद, ठीक है।
दोस्तों pragmatism की अगर हम सॉरी दोस्तों अगर हम प्रयोजनवाद के शाब्दिक अर्थ की बात के बारे में बात करें तो प्रयोजनवाद को अंग्रेजी में pragmatism कहते हैं और इसकी उत्पत्ति ग्रीक भाषा के प्रैग्मा शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है किया गया कार्य, व्यवसाय या प्रभावपूर्ण कार्य। अच्छा, कुछ विद्वानों का मानना है कि pragmatism शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा के प्रैग्मेटिकोस से हुई है, जिसका अर्थ होता है व्यवहारिक या क्रिया। इस प्रकार से दोनों दोनों व्युक्तियों के आधार पर प्रयोजनवाद का शाब्दिक अर्थ होता है व्यवहारिकता। मैंने कहा ना कि तत्वों के व्यवहार, तत्वों के क्रियाशील तत्वों के की क्रिया के कारण, तो ये व्यवहारिकता पर बल देता है। और प्रयोजनवाद वह विचारधारा है जो उन्हीं कार्यों अथवा सिद्धांतों को सत्य मानती है जो किसी देश, काल और परिस्थिति में व्यवहारिक अथवा उपयोगी हों। प्रयोजनवाद को प्रयोगवाद, फलवाद, अनुभववाद और व्यवहारवाद भी कहते हैं और प्रयोजनवाद और उपयोगिता पर बल देने से इसे प्रयोजनवाद कहा जाता है। ठीक है दोस्तों।
तो दोस्तों अभी तक जो हमने इन चारों वादों के बारे में जाना, अब देखते हैं इनका मूल सिद्धांत क्या होता है। इन चारों वाद के मूल सिद्धांत को देख लेते हैं कि एग्जाम्स में आप कैसे इसके मूल सिद्धांतों को लिखेंगे, और जो हमने बात करी थी ना उन्हीं चीज़ों को हम मूल सिद्धांत के रूप में लिखेंगे और वही चीज़ें वास्तव में मूल सिद्धांत होती हैं। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले आदर्शवाद के मूल सिद्धांत क्या आते हैं और उसके बाद इन अलग तीनों वादों के मूल सिद्धांत के बारे में देखेंगे।
तो दोस्तों आदर्शवाद का मूल सिद्धांत क्या है? आदर्शवाद का मूल सिद्धांत कहता है दोस्तों कि यह जो ब्रह्मांड है ना वो ईश्वर द्वारा निर्मित है। भौतिक जगत की अपेक्षा आध्यात्मिक जगत श्रेष्ठ है। इस दुनिया से बेहतर है स्वर्ग, आत्मा को ईश्वर को प्राप्त करना। और दोस्तों आत्मा का आध्यात्मिक तत्व है और परमात्मा सर्वश्रेष्ठ आत्मा है। परमात्मा एक सर्वश्रेष्ठ आत्मा है। मनुष्य संसार की सर्वश्रेष्ठ रचना है। मनुष्य का विकास उसकी भौतिक एवं आध्यात्मिक शक्तियों पर निर्भर करता है। मनुष्य जीव का जीवन का अंतिम उद्देश्य ये आत्मानुभूति अथवा ईश्वर को प्राप्त कर लेना है और आध्यात्मिक मूल्यों की प्राप्ति के लिए नैतिक आचरण आवश्यक है। तो ये हो गई आदर्शवाद की मूल सिद्धांत। अगर उसी प्रकार से अगर हम बात करें यथार्थवाद के मूल सिद्धांत के बारे में, तो दृश्य जगत की यथार्थता, मतलब जो चीज़ें दिखती हैं वही सत्य है, वही यथार्थ है। और ज्ञानेंद्रियों की यथार्थता, मतलब हम जो भी ज्ञानेंद्रियों से ज्ञान को अर्जित करते हैं, हमारे जो भी ज्ञानेंद्रिय वही सत्य है, वही हमें वास्तव ज्ञान का ज्ञान कराती हैं, वास्तव जगत का ज्ञान कराती है। ईश्वर आत्मा परमात्मा को अस्वीकार करता है। वस्तु जगत की नियमितता, यहाँ पे सॉरी अनियमितता नहीं, वस्तु जगत की नियमितता होती है। मानव के वर्तमान और व्यवहारिक जीवन ही प्रबल है, मतलब इंसान की जो जीवन है वही प्रबल है। प्रकृतिवाद का क्या मानता है? प्रकृतिवाद की मूल सिद्धांत है कि संसार का कर्ता एवं कारण दोनों स्वयं प्रकृति है। भौतिक संस्कार ही सत्य है, आध्यात्मिक संस्कार एक कल्पना है और संस्कार प्रकृति द्वारा निर्मित है। प्रकृतिवाद मनुष्य को संस्कार का, संसार का सर्वश्रेष्ठ रचना मानती है।
मनुष्य दुखी इसलिए क्योंकि वह सभ्यता एवं विकास की दौड़ में प्रकृति से दूर हो गया है। प्रकृतिवाद का मानना है कि हम प्रकृति से दूर हो गए इसलिए हम दुखी हैं। और प्रयोजनवाद की बात करें तो प्रयोजनवाद संसार का सर्वश्रेष्ठ प्राणी मनुष्य है, संसार का निर्माण तत्वों से हुआ है, सुखपूर्वक जीवन ही उद्देश्य है, केवल भौतिक संस्कार ही सत्य है, राज्य एक सामाजिक संस्था है, आत्मा परमात्मा को अस्वीकार करती है प्रयोजनवाद। तो ये हो गए इनके दोस्तों मूल सिद्धांत।
दोस्तों इस वीडियो को यही खत्म करेंगे। इसके अलावा भी कुछ और टॉपिक हैं और पॉइंट है, जैसे कि आदर्शवाद और शिक्षा, मतलब आदर्शवाद में शिक्षा का क्या रूप माना गया और शिक्षा का क्या उद्देश्य माना गया। तो बिल्कुल आप स्वयं से लिखिएगा इस चीज़ को, क्योंकि आदर्शवाद आध्यात्मिक जगत को मानती है तो उनके मूल सिद्धांतों के आधार पर ही आदर्शवाद ने शिक्षा के उद्देश्य रखे और शिक्षा का आधार रखा। ठीक उसी प्रकार से जो भी वाद रहे हैं, जैसे यथार्थवाद, वो यथार्थ को मानती है, सत्यता को मानती है, वस्तु को मानती है, तो भौतिक जगत को संत मानती है, तो उन्होंने शिक्षा का उद्देश्य भी यही रखा प्रकृतिवाद और प्रयोजनवाद में। तो कुछ प्रश्न ऐसे भी पूछे जाते हैं कि यथार्थवाद और शिक्षा, यथार्थवाद और पाठ्यक्रम, तो प्लीज़ आप एक बार सेल्फ स्टडी करिएगा, किताबों में चीज़ें रहेंगी, ठीक है। बस कहने का मेन मतलब उनका यही था, जो उनकी मूल सिद्धांत थी वही समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को यहीं खत्म करेंगे दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, कुछ चीज़ें समझ में आई होंगी। अब इस समझने के बाद इसको दोस्तों अपनी कॉपी से, अपने नोट्स से, अपने बुक से, अपने सीरीज से एक बार अगर आप देख लेंगे तो चारों वाद आपका क्लियर हो जाएगा। और हाँ, ऐसे एग्जाम्स में प्रश्न तो आने ही है। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आ, मुझे अच्छा लगा आपके साथ ये बातें शेयर करके। मुझे, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको भी वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो लाइक करें, कमेंट में अपनी राय जरूर दें, क्योंकि आपके फीडबैक से मैं अपने वीडियोस में और इंप्रूव करता हूँ। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।